मुवी स्टार्ट होती है 1519 स्पेन में जहां पर हम एक एक्स्प्लोरर को देखते हैं जिसका नाम कॉर्टेस है ये एक एंचिन सिटी को ढून रहा था साथ ही हम दो लड़कों को देखते हैं जिनका नाम है मिगेल और टूलियो ये दोनों मिलकर लोगों को बेवकूप बनाते थे और उनसे पैसे निकलवाते थे साथ ही यहां पर एक आदमी अपना मैप बेट पे लगा देता है यहां पर टूलियो देखता है कि ये वोही इंचिन सिटी का मैप है बेट तो टूलियो को काफे रिस्की लग रही थी बत मिगेल उसे समझाता है कि हमें गेम खेलनी चाहिए अब वो आदमी इन दोनों की चल निकलती है ये वोही डाइस थी जिसको जब भी यूज किया जाए तो एक ही नमबर आता था जब सारे लोग देखते हैं कि ये तो चीटिंग किया करते थे तो वह वहां के एंपरर को बुला कर इनको पकरवाने की बात करते हैं अब यहां पर लोगों को बेवकूव एक बार फिर से बनाकर ये दोनों आपस में लड़ने लगते हैं और लड़ते लड़ते अराम से यहां से निकल जाते हैं अब भागते भागते इनका सामना एक एंगरी बुल से होता है एक तरफ लोग इनके पीछे थे और एक तरफ ये बुल भी इनके पीछे पर गया था अब छु कोटेस के आदमी दोनों को पकर लेते हैं कोटेस इन दोनों से कहता है कि अब तुम दोनों मेरे गुलाम बनकर रहोगे और ऐसे ही काफी जादा दिन निकल जाते हैं और इनको कहीं से भागने का मौका नहीं मिलता यहां शिप पर हम एल्टीवो नाम का एक घोड़ा भी देखत है यहां पर उसको चाबी लाकर देता है जिसके बाद मिगेल और टूलियो यहां से निकल परते हैं इक बोट में पट इनके साथ एल्टीवो भी जम कर देता है क्योंकि वह भी दोनों के साथ आना चाहता था इसके बाद अब यह दोनों और गोड़ा उसी बोट के उपर सफ लगते हैं कि वापिस जाया जाए पर अचानक से मिगेल की नजर परती है एक बहुत ही बड़े से रॉक के उपर जिसको देखकर उसे कुछ याद आता है वो मैप निकालता है और देखता है कि ऐसा ही मैप के उपर भी रॉक बना हुआ है उसे लगता है कि किसमत चाती है कि ये लोग उस इंशिन्ट गोल्ड सिटी को धूंदी ले तूलियो को ये बात समझ आने ही रही थी वो फिर भी मिगेल से कहता है कि यहाँ पर बहुत जादा खत्रा है हमें वापिस चले जाना चाहिए पर मिगेल उसे समझाता है कि हमें ये सारा सोना अगर मिल गया तो हम दो उनों की किसमत तो बदल ही जाएगी आखिरकार चूलियो भी इसकी बात में आई जाता है जिसके बाद ये लोग उस मैप को फॉलो करने लगते हैं रास्ते में इनको बहुत ही मुश्किलों को सामना तो करना पड़ता है पर ये लोग फिर भी हार नहीं मानते और आगे चलत रहते हैं एंड में आके इनको एक बहुती बड़ा सा पत्थर दिखाई देता है जिसके उपर बहुत सारी काव इंस भी हुई भी थी तो लोग भी उसके साथ आ जाते हैं जो कि उसका पीछा कर रहे थे अब ये लोग मिगेल और चूलियो को भी अपने साथ पकड़ कर ले जाते हैं ये सारे लोग उस लड़की और इन दोनों को वाटर फॉल के थ्रू एक रास्ते से आगी लेके जाते हैं यहां पर पता चलता है कि ये लड़की एक चोर है क्योंकि उसके हाथ में कुछ गोल की चीज़ी थी अब ये लोग इसी रास्ते से होते वे उसी गोल सिटी तक पहुंच जाते हैं जिसका नाम एलडोराडो था सिटी के लोग इन दोनों नए लोगों को देखकर बहुत जादा हैरान होते हैं और इसी तरह से खबर वहां के लीडर टैना बोग तक भी पहुंच जाती है ऐसे ही ये खबर उड़ते यहां के इवल प्रीस जिकाल तक भ रहा था कि यहां के लोग उनको गौड ही समझें जिसके बाद वो इस बात की हां में हां मिला ही देते हैं साथ ही ये प्रीस्ट उस लड़की को बाहर निकालता है और कहता है कि इसको पनिश्मेंट के तौर पे मार दिया जाए बद टूलियो उसको रोकता है और मना करता है क इसको कोई सजा नहीं दी जाएगी फ्रीस्ट को इस पाद से थोड़ा सा मसला था जिसके बाद वो थोड़ा आर्ग्यू करता है जब मिगैल और टूलियो थोड़े घुसे में आते हैं तो कुइंसिडेंट की बात ये थी के साथ ही एक ऐसा वालकेनो था जो कि एक्टिव हो लगता है कि ये दोनों ही गौड हैं और हम अपने गौड को गुसा नहीं दिला सकते इसके बाद ये सब लोग मिलकर इन दोनों को टेंपल में ले आते हैं टेंपल में जब ये दोनों अकेले होते हैं तो ये प्लैन करते हैं कि यहां से गोल कैसे चुराया जाए यहां पर हम लड़की जो कि चोरी कर चुकी थी उसका नाम चल है & और वो इन दोनों की बातों को सब लेती है उसको पता चल जाता है कि यह दोनों कोई गौड नए जिसके बाद वो कहती है कि मैं तुन लोगे रास को राजी पार्टी रखी जाती है जहांपर हम देखते हैं कि जिकाल एक आदमी की बली देने लगता है इन दोनों के लिए पर ये दोनों God कहते हैं कि नहीं आज किसी की भी बली नहीं होगी साथ ही टैना भूक इन दोनों के लिए बहुत ही जादा सोना भी लेकर आता है ये दोनों बहुत ही जादा enjoy कर रहे थे यहाँ पर ये gold जो इनके लिए लाया गया था वो लोग एक whirlpool में फैंक देती है ये दोनों देखकर तो बहुत ही हरान होती है कि ऐसे gold को नीचे कैसे फैंका जा रहा है चल इन लोगों को पताती है कि इन सारे लोगों को लगता है कि नीचे वर्लपूल में एक स्पिरिट सिटी है जहाँ पर हम जो भी gold फैंकें वो gods को मिल जाता है इसके बाद चल एक चलाकी दिखाती है जिसके बाद वो टैना बोक को कहती है कि सारे gold को temple में भीड दिया जाए दूसरी तरफ मिगेल और टूलियो वहाँ के लीडर टैना बोक को कहते है कि हमें इट बोट बना कर दो क्योंकि हमें दूसरी दुनिया से कुछ बहुत इंपॉर्टन काम है अब god की बात को कौन ना माने टैना बोक भी उनकी बात को मान लेता है दूसरी तरफ टूलियो मिगेल से कहता है कि थोड़ा रिलाक्स रहे जब तक वो लोग इस जगा से निकल नहीं जाते क्योंकि वहाँ पे बहुत सारी पेंटिंग्स भी थी जिन में बहुत ही क्लिरली बताया गया था कि ये लोग इनको मार भी सकते हैं अगर इनकी सचाई सामने आ गई पर टूलियो की इन सारी बातों का भी मिगेल पे कोई असर नहीं होता वो सिटी में चला जाता है घूमने के लिए यहाँ पर उसे पता चलता है कि प्रीस्ट जिकाल ने लोगों को बहुत डरा के रखा हुए तो उसे डाउट होता है कि गौड तो ऐसे नहीं होते जिसके बाद वो टूलियो के पास आता है वो टूलियो से कहता है कि अगर आप लोग ऐसे बहुत ही फ्री होकर लोगों के साथ मिलेंगे तो कोई भी आपसे डरेगा नहीं तो हमें चाहिए कि हम किसी की बली दे दें पत इस पार भी टूलियो पहले की तरह उसे मना करता है कि किसी की बली नहीं दी जाएगी और इस बात के बाद तो जिकैल का शक बहुत ही जादा स्ट्रॉंग हो जाता है कि ये दोनों गॉड्स नहीं होंगे दूसरी तरफ कोर्टेस बहुत ही करीब पहुंच चुका था इस सिटी के अब दूसरी तरफ जिकैल इन दोनों को कहता है कि अगर आप लोग गॉड़् हैं तो आप लुपों को हमारे साथ एक बॉल गेम खेलनी होगी चूलियो को लगता है कि अब ये दोनों पकड़े ही जाएंगे वो मिगैल को बहुत ही फोर्स करता है कि हमें यहां से चले जाना चाहिए पर मिगैल फिर भी नहीं सुनता और ये दोनों रेडी हो जाते हैं गेम खेलने के लिए पर ये गेम बहुत ही जादा मुश्किल थी और इन दोनों का जीतना तो नामुम्किन था गेम स्टार्ट होती है और ये दोनों तो बहुत ही बुरे तरीके से हार रहे थे यहां पर चल को एक आइडिया आता है वो अपने पेट आर्मडेलों को बॉल की तरह रखती है और इन दोनों से कहती है कि इसको यूज करके जीत जाओ और ऐसा ही होता है ये दोनों इस बॉल को यूज करते हैं और अराम से गीम जी जाते हैं जिसके बाद प्रीस जिकाल इनको कहता है कि रूल्स के कॉर्डिंग ली तुम लोगों को आपजिट टीम की पली देनी होगी ये बात फिर से सुनकर मिगैल को बहुत ही जादा घुसा आता है वो प्रीस से कहता है कि तुम इस सिटी से अराम से निकल जाओ यहाँ पर जब ये दोनों बात कह रहे थे तो प्रीस नोट करता है कि मिगैल के माथे से खुन निकल रहा है और वो अराम से समझ आता है कि ये दोनों गौद्स नहीं क्योंकि गौद्स का तो खुन नहीं निकल सकता इसके बाद प्रीस्ट अपने टेंपल में जाता है और कहता है कि जैगवार को जगाने का वक्त आ गया है दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बोट रेडी हो चुकी है बट मिगैल का इस जगा को छोड़कर जाने का दिल नहीं कर रहा था ये बात यहां का लीडर टेना बुक भी देख लेता है जिसके बाद वो मिगैल से कहता है कि हमारे दर्वासे तुम लोगों के लिए हमेशा खुले हैं इस बात से पता चलता है कि लीडर को समझ आ गई थी कि ये दोनों गौर नहीं है दूसरी तरफ हम देखते हैं कि यहां का प्रीस्ट यहां के एक इनसान की बली देकर खुद को बहुत ही जादा स्ट्रॉंग कर लेता है और इसी पावर के थूँ वो वहां के एक पत्थर वाले जैगवार को जिन्दा करके यहां की सिटी पर हमला कर देता है जब चल यह देखती है तो वो इन दोनों से कहती है कि हमें यहां से भाग जाना चाहिए यह तीनों यहां से निकल बढ़ते हैं और वो जैगवार इनको फॉलो करता है फॉलो करते करते वो चल को बकर लेता है जिसके बाद मिगैल और चूलियो इसका दिहान बटा कर चल को वहां से बचा लेते हैं यह लोग भागते भागते वालकेनों के पास भी आ जाते हैं बट आग भी उस जैगवार का कुछ कर नहीं पाती यहां पर यह प्रीस्ट कहता है कि इन दोनों को स्पिरिट वर्ल में फैंक देना चाहिए पट इस से पहले कि वो ही इन दोनों को फैंकता वो खुद जैगवार के साथ नीचे गिर जाता है ये प्रीस्ट पानी के साथ बहते बहते सिटी से बाहर आ जाता है जहां पर उसका सामना कोर्टेस से होता है अब इस प्रीस्ट को लगता है कि शायद कोर्टेस ही गौड है दूसी तरफ कोर्टेस भी उस प्रीस्ट के कानों में गोल देख लेता है सीटी के अंदर मिगेल सबसे कहता है कि वो तो अब इस सीटी में ही रहेगा क्यूंकि उसे ये जगा बहुत पसंद आ गई है तूलियो को ये बात बहुत ही ज़दा दुखी कर देती है पर वो एगो में आकर कोई बात भी नहीं करता मिगेल से और वो चैल और गोल के साथ यहां से निकलने का प्लान करता है अब अगले दिन हम देखते है कि एक आदमी इनके पास भागता हुआ आता है क्यूंकि काफी दूर से धुआ नजर आ रहा था वो इनको बताता है कि जिकैल कुछ और लोगों के साथ इसी साइट पर आ रहा है तूलियो समझ जाता है कि यह शायद कोट ऐस ही होगा इसके बाद वो यहां के लीडर टेना बुक से कहता है कि अपने आदमें को रेडी कर ले मिगैल उसको बताता है कि तूम्हारे पास इतने हत्यार नहीं कि तूम उन लोगों का सामना कर सको यहां पर टूलियो को एक आईडिया आता है टूलियो कहता है कि अगर हम अपनी शिप को उन पिलर्स के साथ तकरा दें जो के वाटर फॉल के अंदर है तो रास्ता बंद हो जाएगा और बाहर से कोई यहां पर आ नहीं पाएगा पत इस चीज के लिए इन्हें बहुत जादा पानी चाहिए होगा जब तक एक अच्छा वाटर करेंट प्रोड्यूस नहीं होगा ये लोग इतनी फॉर्स के साथ उन पिलर्स के साथ तकरा नहीं पाएंगे टैना भूक के माइन में एक आइडिया आता है और वो लोगों से कहता है कि एक बहुती बड़े स्टैचू को पानी में गिरा दो ताकि करेंट क्रियट हो और ये शिप बहुत जोर से उन पिलर्स के साथ तकरा सके अब ये लोग बिलकुल ऐसा ही करते है टूलियो और चैल शिप में बैट जाते हैं और ये लोग शिप को आगे लेकर जाते हैं यहाँ पर स्टैचू गिरने वाला था पर अचानक से टूलियो की सेल अतक जाती है मिगेल जब दूर से ये देखता है तो समझ जाता है कि कहीं ऐसा ना हो कि स्टैचू इन पर ही गिर जाए अब वो यहाँ पर LTO के उपर बैट कर तेजी से इनके पाँ जाता है और मदद करता है ताकि सेल अराम से खुल सके टूलियो मिगेल से कहता है कि तुम्हें वापे जाना होगा अगर तुम शिप पर रहे तो तुम वापे सिटी में जा नहीं सकोगे मिगेल उसे कहता है कि मैं वैसे भी तुम्हारे बगेर उस सिटी में रह नहीं सकता इसके बाद ये शिप बहुत ही तेजी से आगे बढ़ती है जिसके बाद ये पिलर से टकराती है और अल्डोराजो का दरवाजा हमेशा के लिए बंद हो जाता है इसके साथ शिप भी खराब हो जाती है ये लोग तो पानी में आते ही है पर चारा गोल भी बाहर निकल जाता है यहाँ पर अचानक से इनकी नजर पढ़ती है कोटेस पे जो के जिकाल के साथ इसी साइट पर आ रहा था जब ये लोग यहाँ पर पहुशते हैं तो कोटेस देखता है कि सिटी में जाने का कोई रास्ता नहीं इससे तो उसको ख्लीर लगता है कि जिकाल ने जूट बोला है जिसके बाद वो अपने आदमों से कहता है कि इसको लेकर वापिस चलो और इसको हम अपना कैदी बना लेंगे जब ये सारे लोग चले जाते हैं तो टूलियो बहुत ज़ादा उदास हो जाता है क्यूंकि सारा सोना तो ये खोचुके थे यहाँ पर तो ये नोट भी नहीं करता कि एल टिवो के होर्शू गोल के बने वी है यहाँ पर मिगेल उसे रिलाक्स करता है और ये दोनों बाकी सारी बातों को भूल कर फिर से फ्रेंट्स बन जाते हैं एंड में हम देखते हैं कि मिगेल टूलियो और चल एक नए अडवेंचर के लिए जा रही है और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है